हाई दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है रोई एंध वीडियो जल्दी ही लॉण्च वाली है उसके सामने जो है होंडा भी लॉंच कर रहे है रेवल 300 दोस्तों रेवल 300 के बार में सब डिटेल जानेंगे पहले उसका एक ट्रेजर देख लेते हैं एक शॉर्ट वीडियो आया हुआ है जिस्ते की बहुत जाद तलका मचा हुआ है जिसका एक्साउस साउंड है वो बहुत यह प्यारा लग र ब्हुत वर सट्टीना मचा हुआ है जिसका फिए तो दोस्तों आपने जो साउंड सोना वो है रैबल 300 का दोस्तों होंडा का मोडल का साउंड जो था और जो था भाइव रधा है वहा हुआ तो ये मोडल है और युएस में चल रहा है उसके बाद इंडिया में तीस तारिक को अनॉंस कर दिया है कि लांच होगा तीस सप्टेंबर में लॉपने वाला है अगर यह launch होता है तो एक और नया add-on होगा market के लिए cruiser में जैसे के माल में इंडिया में cruiser के models जो है वो बहुत जादा कम है जब cruiser concept की bike जब सर्च करते हैं तो बहुत ही कम और rare options ही दिखते हैं ज्यादा आपको royal and field ही दिखाए देगा 85% 300 CC to 500 CC में तो दोस्तों नए option जो है create हो रहे हैं नए feature model जो है आपको आ रहे हैं तो जल्दी से पहले देख लेते हैं rebel 300 के features detail engine performance के बारे में फिर उसके बाद में comparison करते हैं दोनों के बारे में meteor में और आपको rebel में क्या क्या मिलने वाला है तो दोस्तों अगर बात करें होंडा rebel के specification की तो दोस्तों इसमें इंजन आ रहा है वो 286 CC का सिंगल सिंटर लिक्विड कूल फो स्टोक डियो एसी इंजन पॉर्मिट आ रहा है दोस्तों जो पावर आपको दे रहा है 27.19 PS का एंड टॉक जो मिल रहा है 27 अनम का मतब पावर जो है अच्छा प्रोडूस कर रहा है इवें टॉक भी आच्छा दे रहा है सिक स्पीड गेर मिल रहा है जिसके वैसे आपके स्पीड जो है वो इंक्रीज हो जाती है बहुत ही अच्छा है और दोस्तों फ्रेम जो है अगर बात करेंगे टायर की बात कि जाए तो बिलकुल प्रेंग ग्राउंड ग्राउंड क्लिरिंस की तो 150 mm की ग्राउंड क्लियन से फ्यूल तैंक का बात की जाए तो तो भी आप इस बाइक को एजिली राइड करते हैं विकॉस का सेटिंग हाइड जो है 690 mm का है दोस्तों और जो दोस्तों इस ओवरॉल जो वेट है का वो भी 170 kg के आज पास का है तो समय तीन कलर ऑप्शन मिल जाते हैं डिजिटल डिस्प्ले आपको मिल जाता है और बहुत सार सेटिन जो हैं कमपनी के थ्रू ही मिल रहे हैं जो कूजर में आपको की जाते हैं आपको सारी जहरे हैं तो अब हम जान लेते हैं को बारे में फ़िर हम कंपेर करेंगे दोस्तों और बात की चैकनिकल स्पेसिपिकेशन की सामने आपके सारे डीपिरल्स हैं टैंक और 118 इंचन जो है 345 निस्टी का सिंगल स्टोड ओल कूल इंचन मिल रहा है। 20.2bhp पारपी दिसकर रहा है, 6,000 mbhp पर दोस्तों, दोस्तों, मैक्सिम्म टॉक जो मिल रहा है, 27 mm का 4,000 rpm मिल रहा है, फ्रंट एंड रेर में टेस्ट ब्रेक आपको मिल रहा है, अगर अगर अपको अगर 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 टॉड़ाई की बाग किया टायर के तो, अगर पर पर दोस्तों, पर दोस्तों पर दोस्तों, तो यह हो गया मेटियोर का स्पेसिपिकेशन और यह बहुत सारी डेटल जो है, पीछे कवर कर रहे हैं वीडियो में जिसमें क्या कि और भी फीचर्स आपको मेल रहे हैं, सिटिंग हाइट जो है और इसकी जो सिटिंग हाइट है वो 765 mm की है दोस्तों, 765 मतलब अगर आपकी हाइट जो है 5.2, 5.3 है तो भी आप इसको इसको इसली आप राइड करते हैं, तो इसमें अगर तो तोटल आपको 7 कलर ऑप्चिंस मिल जाते हैं, तो दोस्तों, कमपेरिजन चार्ट जो है आपके सामने हैं, दोस्तों, मेली जो डिफरेंस दिखना है और रेवल और मेट्योर में वह दिख रहा है पावर का, दोस्तों, 27.19 PS का पावर जो है, रेवल कर रहा है, और मेट्योर जो है, 20.2 BHP का, टॉक जो है, दोनों का अलमोस सेम है, बट गेर जो है, वो चेंज है, दोस्तों, मेट्योर में आपको 5 स्पीड गेर मिल रहे हैं, और रेवल में आपको मिल रहे हैं, 6-speed gear, तो उसे से डिफेरेंट क्या आता है, speed range का difference आता है, अगर मेट्योर में 6-speed gear होता, speed range increase होता, frame अलमोस सेम है, suspension भी अलमोस सेम है, दोस्तों, टायर डिस ब्रेक्स जो है, वो भी डिस ब्रेक साइज है, वो भी चेंज है, even the meteor में अच्छे breaking मिल रहे हैं, मगर टायर साइज में भी difference मिलेगा, जो meteor में जाब को टायर मिल रहे है, वो पतले टायर मिल रहे हैं, दोस्तों and wheelbase में भी जादा difference नहीं कहेंगे थोड़ा बहुत difference है जो rebel है वो थोड़ा सा long size में मिलेगी ground clearance जो है rebel का कम है meteor को जादा मिलेगा 170 mm का मिलेगा fuel tank capacity भी आपको meteor का अच्छा मिल रहा है दोस्तों 15 liters का अच्छा मिल रहा है sitting height में जो है जो कुजर हाइट जो होती होती होता है शौट ही होनी चीज़ से शौट राइडर भी एजली राइड कर सकें फुट पैक आगी तरह ही मिलेंगे दोनों में ही आपको बट इसमें जो sitting height है जो उपर है वो meteor के आपको मिल रही है weight में जो heavy है weight अभी पूरा totally clear नहीं है 185 kg के असपास में approach का जा रहा है बट यह unofficial है officially नहीं clear किया गया है meteor का तो weight में heavy मिलेगी आपको and color options जो होंगे वो भी आपको meteor में ज्यादा मिलने बट में आपको मिल रहा है semi-digital instrument का जिसमें आपको analog और digital का combination मिल रहा है दोस्तों आपने basic difference देख लिया कि कई जगह पे meteor बहुत अच्छा है और कई जगह पे rebel जो है honda का वो बहुत अच्छा है दोस्तों वैसे तो कहा जाए look मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है है rebel का क्योंकि एक cruiser concept bike है और बहुत ही अच्छी लुक के साथ बनाई हुए even sound जो दिखा रहे है सुना रहे है अगर वैसा हुआ तो बहुत सार राइडर जो है honda के दिरू जाएंगे because honda का worldwide प्रफॉर्मेंस जो है ना बहुत ही ज्यादा अच्छा है इवन रॉल इंफील जितना अरेंडी कर रही है मेटियोर पे अगर वो तीस तारी से पहले पर लाउंच नहीं जरती तो बहुत बड़ा सेल जो है वो लेकर जा सकता है है travel because बहुत सा राइडर जो है honda lover भी बनने वाले है बिकोज कुसर कॉंसर में मार्केट में अभी रॉयल इंफील ही खेल रहे हैं दूसरे ऑप्षिंस अवेल नहीं है इसके वाज़े से रॉयल इंफील का जो मार्केट शेर हो चाता है अगर ऑप्षिंस क्रेट होंगे तो देखते हैं दोस्तों वैसे तो अभी एक अनॉफिशिल न्यूज आ रही है कि जो मीटियोर है वह थोड़ी डिले की जा रही है पहले लॉंच होने वह सेप्टमबर में वह थोड़ी डिले किया रहा है कब तक होगा वह क्लेर नहीं है बट यह रैबल का क्लेर है कि रैबल ज दोस्तों मॉडल के आने से पहले आप उसको गलत या सही बिल्कल नहीं बोल सकते ठीक एक बार लाइवली आने दीजिए रोट प्रफॉम्मेंस देखेंगे उसके बाद ही कंपेशन ही था ताकि आपको आइडिया हो जाए कि दोस्तों फीचर के क्या डिफ्रेंस हैं स्पेसि सब्ला रेवलेशन भी होगा और बहुत सारे चेंज़ मॉडिफिकेशन देखना को मिलेंगे इंडियान रोट पे तो दोस्तों आई होप आपको इंफ्रमेशन बहुत अच्छे लेगे होगी ख्याल रखें ध्यान रखें और देखते देखेंगे बहुत सारे इंफ्रमेंट